हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं एक बैंक निफ्टी की Algo Trading strategy. वेल, मेरे काफी फ्रेंड्स हैं जो Algo Trading करते हैं एंड अच्छी खासी कैपिटल से कर रहे हैं। उसमें से ही मैंने एक फ्रेंड से रिक्वेस्ट की थी कि वो मुझे अपनी एक बैंक निफ्टी की स्ट्रेटजी बताए एंड उसने ये स्ट्रेटजी डिस्कस की है। सो वीडियो अच्छे से देखिएगा, आराम से देखिएगा, पूरी स्ट्रेटजी अच्छे से समझ लीजिएगा। तो मैं आ गया हूँ Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइस, अगर अभी तक आपने लॉग इन नहीं किया है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके आप लॉग इन कर सकते हैं। तो अब सबसे पहले मैं आपको पूरी स्ट्रेटजी के रूल्स बता देता हूँ, लॉजिक बताऊंगा। सो ये फुल बैंक निफ्टी की स्ट्रेटजी होने वाली है, जिसमें एंट्री टाइम रहने वाला है 9:25 AM, exit time रहने वाला है 2:50 PM। ये स्ट्रेटजी में मैंने कोई भी छेड़छाड़ नहीं की है, इसमें मैंने अपना कोई भी ट्वीक नहीं डाला है। जिस रूल्स के साथ मेरा फ्रेंड ट्रेड करता है ये स्ट्रेटजी, वही एग्जैक्टली सेम रूल्स मैं आपको बता रहा हूं, इसमें मैंने कोई भी ट्वीक नहीं किया है। अब ये मैं आपको टेन टेन लॉट्स में बता रहा हूं, जिसमें आपको सेल करना है call option weekly closest premium one forty rupees के आसपास का। अब इसमें स्टॉप लॉस रहेगा आपका ट्वेंटी परसेंटेज। ट्वेंटी परसेंटेज का मतलब ये हो गया कि अगर मान लो 140 की आपकी एंट्री है, सो आपका 28 रुपीस का स्टॉप लॉस हो गया, बिकॉज 140 रुपीस का 20% होता है 28। तो 140 की अगर एंट्री हुई है देन 168 रुपीस का यहाँ पे स्टॉप लॉस रहने वाला है। ये बहुत सिंपल है। Re entry on SL, रिकॉस्ट आपका दो बार यहाँ पे है। इसके साथ एक और यहाँ पे फीचर है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, तो मैं दोनों को कंबाइन करके समझा दूंगा। बहुत ज्यादा जरूरी है सिंपल मोमेंटम वाला ये फीचर। एट पॉइंट्स जब भी मार्केट नीचे आएगा तब वो एंट्री लेगा। ये अगर आपने समझ लिया ना, देन आपने पूरी स्ट्रेटजी का जिस्ट समझ लिया है। अब आपने ये तो रूल डाल दिया है कि 925 पे एग्जैक्टली 140 रुपीस का प्रीमियम वो सेल करेगा, लेकिन वो 140 रुपीस का प्रीमियम सेल नहीं करेगा। Algo Trading में 140 रुपीस का ये लॉक हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही वो 8 पॉइंट फॉल करेगा, कोई भी कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन, तो वहां पे एंट्री ली जाएगी। इसका असली हैक यही है कि 140 का जो आपने प्रीमियम डाला है वो एक्चुअली 132 रुपीस पे एंटर होगा। बिकॉज कभी-कभी ऐसा होता है ना, हमारी एंट्री लेते ही मार्केट कंटिन्यूसली एक तरफ की मूव कर देती है। सो अब इस सिचुएशन में अगर मार्केट कंटिन्यूसली एक तरफ की मूव कर देगी, वहां पे हमें सिर्फ एक ही लेग की एंट्री मिलेगी, जो लेग हमें प्रॉफिट देने वाली है। जो लेग हमें लॉस देने वाली है उसमें हमें एंट्री ही नहीं मिलेगी। ये फीचर डालने से ये फायदा है कि अगर मार्केट एक तरफ की मूव कर देगी, देन वो जो लॉस वाला लेग होगा उसको आप अवॉइड कर सकते हैं एंड सिर्फ एक ही लेग एंट्री होगी जो आपको प्रॉफिट दे रहा होगा। इसी वजह से 140 140 प्रीमियम का एग्जैक्टली 925 पे ये लॉक कर लेगा। उसके बाद ये ट्रैक करना शुरू करेगा एंड जिस भी तरफ कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन की तरफ 8 पॉइंट्स वो डीके होगा, मतलब 140 का वो 132 रुपीस पे आएगा, तो वहां पे एंट्री ली जाएगी, तो वहां पे call and put option sell किया जाएगा 132 रुपीस पे।
एंड अब इसमें आपको एक और बात समझनी है, ये जो री एंट्री ऑन एसएल है री कॉस्ट, ये री एंट्री 140 पे नहीं होगी, ये री एंट्री 132 पे होगी। जिस भी प्रीमियम पे आप एंटर एक्चुअल करने वाले हैं, जिस भी प्रीमियम पे आप एक्चुअली यहाँ पे ट्रेड लेने वाले हैं, उसी प्रीमियम पे वो री एंट्री होने वाली है। इसीलिए मैं आपको बता रहा था ना, ये दोनों फीचर मैं आपको एक साथ समझाने वाला हूँ। अभी री एंट्री वाला सिस्टम कैसे चलता है, अब मान लो आपने 132 रुपीज पे आपका कॉल ऑप्शन एंटर हुआ है। अब 132 के हिसाब से 20 परसेंटेज का स्टॉप लॉस हो गया है, जो लगभग अराउंड 27 रुपीज के आसपास हो गया है। अब अगर मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती है एंड आपका 132 जो आपने सेल किया है वो आपका 170 तक जाता है एंड आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। उसके बाद अगर मार्केट वापस से कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड वो प्रीमियम वापस 132 पे आता है, वही सेम स्ट्राइक प्राइस, तो आपकी वहां पे ट्रेड होगी। री एंट्री वाला जो सिस्टम है वो मैंने बहुत सारी अपनी वीडियोस में समझाया हुआ है, सो आई होप आपको इसमें कोई इतनी दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। ये जो मैंने कॉल ऑप्शन का एक्सप्लेनेशन बताया है वही exactly same explanation put option का भी रहने वाला है। यहाँ पे हमने हेजेस भी बाय किए हैं दस दस रुपए के आसपास के। सो एग्जैक्टली 9:25 AM पे टेन टेन रुपीज के यहाँ पे हमने कॉल एंड पुट ऑप्शन के टेन लॉट्स बाय भी किए हैं, जिससे हमें मार्जिन बेनिफिट मिल गया है। बिकॉज अगर आप सिर्फ naked call and put option sell करते हैं दस दस लॉट, आपको लगभग ग्यारह लाख रुपए के आसपास लगेगा। लेकिन वहीं अगर आप call and put option buy भी कर लेते हैं दस दस लॉट, आपको अराउंड सात लाख रुपए के आसपास लगेगा, तो आपके वो चार लाख रुपए कम हो गए, ठीक है। अब ये जो मैं ओवरऑल आपको रिजल्ट दिखाने वाला हूँ ये सेवन लाख रुपीस के हिसाब से है एंड उतने में ही आपको ओवरऑल प्रॉफिट ही दिखाएगा। तो अब ये डेटा मैं 2017 से ले लेता हूँ एंड इसको स्टार्ट बैक टेस्ट करते हैं। ऑल राइट, ये डेटा लोड हो चुका है। अब आप ये देखिए 2017 से पूरा डेटा है टिल 2024। ओवरऑल काफी ज्यादा अच्छा प्रॉफिट बना के दिया ये स्ट्रेटजी ने, लगभग 51 लाख रुपीस का प्रॉफिट है। ये ओवरऑल प्रॉफिट सिर्फ सात लाख रुपए की कैपिटल पे है, तो आपको ये बात भी समझनी है। लेकिन इसमें ना सबसे पहले ये हमें ये वाले चार्जेस इंक्लूड करने जरूरी हैं, ब्रोकरेज, टैक्सेस एंड स्लिपेजेस। अगर आप ये नहीं डालेंगे देन रिजल्ट वो इतना ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं होगा। तो स्लिपेजेस एटलीस्ट आपको 0.5% तो डालनी ही पड़ेंगी एंड इसमें टैक्सेस भी आपको डालने पड़ेंगे। एंड ना ब्रोकरेज अब बहुत सारे लोगों की अपनी अपनी डिस्क्रिप्शन होती है, बिकॉज कुछ ट्रेडर्स हैं जो जीरो ब्रोकरेज प्लान वाले में ट्रेड करते हैं जिसमें उनको कोई भी ब्रोकरेज नहीं देनी पड़ती। लेकिन फिर भी मैं इसमें थोड़ी सी ब्रोकरेज ऐड कर देता हूँ, पंद्रह रुपए पर order. गाइस पंद्रह रुपए पर order बहुत सारे ब्रोकर्स हैं देते हैं। अगर आप बीस रुपए पर order वाला कर रहे हैं देन इट इज बेटर कि आप पंद्रह रुपए वाले order पे ही चले जाएं। सो, अब ये जो डेटा निकल के आया है ये प्रैक्टिकल डेटा है एंड इसके बेसिस पे आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। सो, अब यहाँ पे ओवरऑल प्रॉफिट आप देखिए थर्टी फोर लाख रुपीज है, एवरेज प्रॉफिट आपका अठारह सौ रुपए है, विन परसेंटेज 56 है एंड एवरेज प्रॉफिट आपका 8300 है, एवरेज लॉस 6500 है, मैक्स ड्रॉडाउन आपका एक लाख रुपए है, जिसमें रिस्क टू रिवॉर्ड आपकी 1.29 है, एक्सपेक्टेंसी आपकी 0.28 है, विन स्ट्रीक आपकी 13 डेज है, लूजिंग स्ट्रीक आपकी सात दिन है, मतलब सात दिन लगातार आप लॉस कर सकते हैं एंड 13 डेज लगातार आप विन कर सकते हैं।
अब ये ओवरऑल डेटा है एंड इसमें आप देख सकते हैं 2024 में इस साल अभी तक ये स्ट्रेटजी ने लगभग तीन लाख पच्चीस हजार रुपए के आसपास प्रॉफिट दिया है। अब ना यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, या तो जो हेजिंग है दस दस रुपए वाली उसके साथ आप ट्रेड मत करिए, उसको आप हटा के ट्रेड करिए या उसके साथ ट्रेड करिए। अगर आपको कैपिटल की दिक्कत है देन वो आप दस दस रुपए वाले प्रीमियम्स दूर दूर से बाय कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपका मार्जिन थोड़ा कम लगेगा। बिकॉज जहां पे आपका 11 से 12 लाख रुपए मार्जिन लगने वाला है, वहीं सेम सिचुएशन में आपका सिर्फ 7 लाख रुपीज मार्जिन लगेगा, तो लगभग 4 से 5 लाख रुपए आपके बच जाते हैं। लेकिन उसके साथ साथ आपका थोड़ा सा ड्रॉडाउन भी इंक्रीज हो जाता है, वो बात आपको समझनी पड़ेगी। हेजिंग के साथ ओवरऑल प्रॉफिट परसेंटेज आपका इंक्रीज हो गया है, लेकिन आपका ड्रॉडाउन भी थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है। आपको 1 लाख रुपीज का यहाँ पे ड्रॉडाउन भी है, सो लगभग 15% का ड्रॉडाउन भी है आपको। एंड ये बात आपको थोड़ी सी समझनी पड़ेगी। अगर आप ऐसे ट्रेडर हैं जो आप 15 से 20% का ड्रॉडाउन देख सकते हैं तो आप वहां पे दूर दूर से हेजिंग कर लीजिए। उसमें यह है कि आप ओवरऑल आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन आपका ड्रॉडाउन है, लेकिन अगर उससे आपको दिक्कत नहीं है देन इट इज फाइन. अब ना यही सेम पूरी स्ट्रेटजी मैं आपको विदाउट हेजेस, ये जो हेजेस हमने बाय की दस दस रुपए वाले, इसको मैं हटा के आपको दिखाता हूं तो आपको समझ आएगा। ओवरऑल प्रॉफिट आपका इतना ज्यादा चेंज नहीं होगा, लेकिन इसमें यह है कि आपका ड्रॉडाउन कम हो जाएगा एंड ओवरऑल जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो आपकी रिड्यूस हो जाएगी। बिकॉज हेजिंग के साथ जो रिजल्ट आपको 7 लाख रुपए के साथ दिख रहा था, अब वही सेम रिजल्ट आपको 11 से 12 लाख रुपए लगने वाले हैं। अब ये जो आप रिजल्ट देख रहे हैं ये विदाउट हेजेस हैं, बिकॉज ये मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। अब ये हमने सिर्फ naked call and put option sell किया है एंड इसमें हमने कोई भी हेजेस बाई नहीं किए, इसकी वजह से 11 से 12 लाख रुपए आपका मार्जिन लगने वाला है। लेकिन उसमें यह है कि आपका ओवरऑल मैक्स ड्रॉडाउन भी काफी कम हो गया है। जहां पे आपका 15% का मैक्स ड्रॉडाउन था, वहीं अब आपका सिर्फ 10% का मैक्स ड्रॉडाउन रह गया है। एक्सपेक्टेंसी आपकी काफी इंक्रीज हो गई है, 0.31 की हो गई है। विन स्ट्रीक लूजिंग स्ट्रीक आप देख सकते हैं। ओवरऑल एंड विन परसेंटेज भी आपकी इंक्रीज हो गई है, 61% हो गई है। सो 2024 में 2,56,000 का प्रॉफिट है, जिसमें 47,000 रुपीज का मैक्स ड्रॉडाउन है। अब गाइज ये ना कंप्लीटली आपका डिस्क्रिप्शन है कि आप यहाँ पे नेकेड सेलिंग करना चाहते हैं कॉल एंड पुट ऑप्शन, या आपको हेजेस बाय करके ट्रेड करना है। सिंपल से मैंने आपको दोनों ही एस्पेक्ट बता दिए। अगर आप हेजेस बाय करके ट्रेड करेंगे आपका ओवरऑल प्रॉफिट इंक्रीज हो गया है परसेंटेज, लेकिन आपका ड्रॉडाउन भी थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है। लेकिन अगर आप नेकेड सेलिंग करते हैं आपका प्रॉफिट परसेंटेज कम हो गया है काफी ज्यादा, लेकिन आपका ड्रॉडाउन भी कम हो गया है। तो अब वो आपको देखना पड़ेगा कि आपकी साइकोलॉजी के हिसाब से कौन सा तरीका सबसे ज्यादा बेटर है एंड उस हिसाब से आप डेफिनेटली इसको ट्रेड कर सकते हैं। वेल, बेसिक स्ट्रैटेजी का जो स्ट्रक्चर है वो तो यही है ना, ये जो मेन रूल्स हैं यही बेसिक स्ट्रैटेजी का स्ट्रक्चर है। अब उसके ऊपर ना अब वो आपके डिस्क्रिप्शन कि आप क्या-क्या इसमें ट्वीक्स यूज करते हैं जिससे आप अपनी स्ट्रैटेजी के रिजल्ट्स और ज्यादा बेटर कर सकते हैं। सो, इसके बारे में अगर आपको कोई भी डाउट है आप एक बार वापस से वीडियो देख लीजिए, आई एम श्योर आपका पूरा स्ट्रैटेजी का एक्सप्लेनेशन आपको समझ आ जाएगा।
फिर भी अगर आपको डाउट है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, I will be more than happy to answer all your queries. अब इसमें ना आप ये भी ट्वीक्स करके देख सकते हैं कि यही सेम रूल्स के साथ, ये तो मैंने आपको सिर्फ बैंक निफ्टी बताया है, आप इसको निफ्टी में ट्राई कर लीजिए, फिर निफ्टी में ट्राई कर लीजिए, सेंसेक्स में, बैंक एक्स में, मिड कैप निफ्टी में, हमारे पास बहुत सारे इंडेक्स हैं अब ट्रेड करने के लिए। बैंक निफ्टी में मैंने आपको बता दिया है बिकॉज बैंक निफ्टी में लिक्विडिटी की बिल्कुल भी इशू नहीं रहता, निफ्टी में भी कोई दिक्कत नहीं है, फिन निफ्टी में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सब इंडेक्स में आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं एंड जिस भी इंडेक्स में आप ज्यादा कंफर्टेबल है ट्रेड करना उसको आप डेफिनेटली ट्रेड कर सकते हैं। सो यही था आज की वीडियो के बारे में। आई होप आपको ये स्ट्रेटजी अच्छी लगी हो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला हो। So thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.